Good morning, welcome to सिविलGyan. आप सभी का में स्वागत करते हैं। तो बात करने वाले हैं कि अब नेक्स्ट आगे की तैयारी कैसे की जाए। देखो भैया, NHPC होने के बाद एग्ज़ाम पैटर्न को देखते हुए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, क्योंकि NHPC exam के बाद बहुत से लोगों का एग्ज़ाम तो अच्छा हुआ है, पर बहुत से लोगों का एग्ज़ाम ख़राब गया है, तो उनको अपनी मेहनत पर ही डाउट हो रहा है, क्या हम कहीं गलत तो नहीं पढ़ रहे हैं, क्योंकि जैस जिस प्रकार से आपका एग्ज़ाम आया हुआ है उस हिसाब से हमारी तैयारी, मतलब हम तो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, आप सब भी मेहनत करते हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि पर एग्ज़ाम पैटर्न जिस तरीके से था उस तरीके से हमारी तैयारी लगता है कुछ थी ही नहीं। तो ऐसा डाउट सा लगता है कि यार हम कहीं गलत तो नहीं है, हमारी तैयारी जो हम कर रहे हैं कुछ अलग तो नहीं पढ़ रहे हैं, लोग और क्या पढ़ रहे हैं, लोगों का पेपर कैसे अच्छा जा रहा है। तो देखो ये प्रॉब्लम सबका है। आपको लगता है कि आ, आपके आगे वाले बंदे का पेपर अच्छा जा रहा है, नहीं, वो भी वही चीज़ पढ़ रहा है, आप भी वही चीज़ पढ़ रहे हो। मार्केट में है क्या, मार्केट में अगर है बुक तो I S master की बुक है, I S, I S master जो आपकी SSC JE का PYQ है, ये बुक है, या गुप्ता एंड गुप्ता बुक है, ठीक है। और जो है मार्केट में जो दो तीन बुक हैं, तो इन बुक्स को लोग फॉलो कर रहे हैं, इन्हीं के PYQ कर रहे हैं, और टेक्स्ट बुक के ऊपर जो MCQ आप लोग उसको लगा रहे हैं। ये तो सब कर रहे हैं, अमूमन सब यही कर रहे हैं, पर यहाँ से पेपर हूबहू बन ही नहीं रहा है कि हाँ यहाँ आप क्वेश्चन कर लो, इस बुक से कर लो या फला फला बुक से कर लो, वहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाएगा। नहीं, क्वेश्चन जो बन रहा है वह आपके कॉन्सेप्ट पे बेस पे बन रहा है। क्वेश्चन कंसेप्ट, अगर, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है, तभी आप क्वेश्चन को वहाँ पे कर पाओगे, ठीक है। अदरवाइज़ आप क्वेश्चन को कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि जिस हिसाब से स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन बन रहा है, not correct incorrect वाला क्वेश्चन बन रहा है, उस हिसाब से तो ऐसा लग रहा है कि मतलब वो क्वेश्चन हर एक क्वेश्चन नए नए फ्रेम हो रहे हैं, और ऐसा हो ही रहा है हकीकत में। NHPC JE exam में जो है क्वेश्चन एकदम नए पैटर्न से बना हुआ था। 10 से 20 क्वेश्चन अगर कह लो, देख लो, तो जो एकदम लग रहा था कि हाँ कहीं कहीं आया हुआ होगा, जो ऐसे आ गया हो, तो बाकी सारे के सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो नए बन रहे थे। तो आपको क्या, आपको लगता है क्या अब हमको चेंज करना चाहिए, क्या हमको अपनी पढ़ाई में चेंज करना होगा, किस तरीके से? हिम्मत सबकी टूट रही है। और नेक्स्ट अगर हमारा DDA J S S C J E है, अगर ऐसे ही पेपर बन गया, वहाँ पर भी अगर स्टेटमेंट वाला ज़्यादा बन गया, अगर जो हम लोग की प्रिपरेशन उस तरीके से नहीं होती है, तो हम क्या करेंगे भैया, ठीक है। तो उसी को लेकर मैं चर्चा करने वाला हूँ कि आ, आपको आगे टेक्निकल और नॉन टेक्निकल कैसे तैयार करना है, कैसे अपनी पढ़ाई को जारी रखना है। हिम्मत तो नहीं हारना है देखो यार, क्योंकि यहाँ तक तुम चलते चले आए, चलते चलते तुम यहाँ तक चले आए हो। अगर मैं आपसे कहूँ कि पीछे अगर आपकी खाई है, आगे आपका कुआँ है, तो क्या करोगे? ना तो आप पीछे लौट सकते हो ना आगे जा सकते हो। तो आपको चलते चले रहना है, चलते रहना, चलते रहना है। तो वही कह रहा हूँ, अगर आप छोड़ दोगे अपनी पढ़ाई को, अपनी तैयारी को, आखिर तुम करोगे क्या जा करके वापस? कुछ नहीं करोगे, प्राइवेट में जाओगे, लात घूसा खाओगे इधर उधर, फिर भाग के आओगे कि यार कहाँ तैयारी ही कर लेते। तो अभी वक्त है, समझ रहो और अपने आप को मतलब क्या कहते हैं कि अपने आप को उसमें रखो कि यार हाँ हमको पढ़ाई करना है और अब किसी न किसी तरीके से सिलेक्शन लेना है। घबराओ नहीं यार, घबराने से कुछ नहीं होगा। घबराओगे तो काम बिगड़ जाएगा। घबरा कर तुम अगर अपने मार्ग से विचलित हो जाओगे तो काम काम बिगड़ जाएगा, कुछ नहीं होने वाला है। घबराओ नहीं, कंटिन्यूटी। एक से दो दिन आपने NHPC exam देने के बाद आराम कर लिया और अपनी तैयारी को आगे फर्दर कंटिन्यू कर दिया। NHPC के आंसर की आएगी, मालूम पड़ेगा कैसे क्या रहा, कहाँ गलतियाँ गलतियाँ हुई, उस हिसाब से अपना आगे को मूव करना। अगर आपके नंबर अच्छे आते हैं तो आप जो है भाई अच्छी बात है, आप NHPC के लिए सिलेक्टेड हो। अगर नहीं आता तो आपको आगे मूव ऑन करना है, ऐसा नहीं उसी को पकड़ के बैठ जाना है। होता है कि हम लोग उसी को पकड़ के बैठ जाते हैं, अपना आने वाला समय भी ख़राब कर देते हैं। नहीं भाई, समय अगर आगे ख़राब कर दोगे तो आगे आपका DDA JE है, SSC JE है और भी बहुत सारे एग्जाम है जो लोग फोकस कर रहे हैं, तो उस पर ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। तो लिहाजा यही आप सबसे गुजारिश है कि आप अपने समय को ख़राब ना करें। अगर NHPC exam आपका हो गया तो आप नेक्स्ट आपका टारगेट जो भी हो आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ें। बस आप पढ़ने में क्या सहूलियत रखनी है, कुछ बातें आपको बता देता हूँ। जैसे कि होता क्या है कि हम हर एक सब्जेक्ट से रूबरू नहीं हो पाते, तो उसके लिए मैंने एक प्लान बनाया है कि आप जो है सब्जेक्ट को पूरे पूरे टेक्निकल पार्ट को तीन पार्ट में बांट लो। जैसे कि आरसीसी, यहाँ पे आपको छः नंबर सर्वे भी जोड़ देना है। तो आरसीसी है, स्टील है, फ्लूइड मैकेनिक्स है, स्ट्रक्चरल एनालिसिस है, सॉलिड मैकेनिक्स है और आपका सर्वे है। इन छः को हम लोग मेजर सब्जेक्ट मान करके इनको एक पार्ट में रख लेते हैं। फिर सेकंड आपका थ्योरी थ्योरी वाला पार्ट है, building material, soil mechanics, environment engineering, highway, irrigation, hydrology. इनको छः को हम लोग एक मान करके इनको एक पार्ट में रख लेते हैं। फिर माइनर में estimating, hydraulic machine, open channel flow, railway, ठीक है, इनको चार को हम लोग एक करके मान लेते हैं। तो लगभग ये छः छः बारह चार सोलह, मतलब ये आपके सोलह सब्जेक्ट हैं, इनको हमको पढ़ना है। आप इन्हीं में से क्वेश्चन आते हैं, इन्हीं में से क्वेश्चन आते हैं, इन्हीं में से क्वेश्चन आते हैं, तो इनको हमको रोज़ाना पढ़ना है। मतलब कि रोज़ाना पढ़ने मतलब क्या है कि इन्हीं पे हमारी तैयारी बनानी है। तो भाई आप लोग कहोगे भैया अब तो क्वेश्चन ऐसे आते नहीं, अब क्या करेंगे? तो भाई देखो, सभी लोग अभी अभी जो है हो सकता है अपनी थ्योरी कंप्लीट किए हों, या हो सकता है अभी अभी अपना पूरा पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट किए हों। तो जो भाई लोग अपना थ्योरी कंप्लीट कर चुके हैं, अपनी थ्योरी को कंप्लीट कर चुके हैं, कहीं ना कहीं से पढ़ चुके हैं, तो वो कुछ ना कुछ PYQ लगा रहे होंगे।
और प्रीवियस ईयर पेपर क्या लगाएंगे, वो अपना लगाएंगे भी SSC JE के PYQ लगाएंगे। तो जिन भाइयों का ये कंप्लीट हो चुका है तो वो आगे मूव ऑन करें, क्योंकि अब क्वेश्चन जो है, मैं ऐसा नहीं करूँ यहाँ से नहीं बनता, यहाँ से भी इस बेस इस इस पर भी क्वेश्चन बनेगा, आने वाले समय पे यहाँ भी क्वेश्चन आएगा। पर मान लो किसी एग्जाम में अगर यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया तो ऐसा नहीं है कि हमको इस वाली बुक को नहीं पढ़ना है, इसको नहीं फॉलो करना है या अपने नोट्स को नहीं पढ़ना है। देखो भाई, देखो अपने नोट्स को पढ़ना, जो अपने नोट्स बनाया है कोचिंग संस्थान से जहाँ से भी पढ़ के अपने नोट्स को रिवाइज करो, ठीक है। नोट्स को पढ़ो, नोट्स के कंसेप्ट को सीखो, उसमें थ्योरेटिकल पूरे अच्छे अच्छे तरीके से पढ़ो। अब ऐसा चीज़ें नहीं रह गई कि आप जो है अपने केवल PYQ कर लोगे काम हो जाएगा, नहीं, अपने नोट्स को पढ़ना पड़ेगा, बार बार चीज़ों को रिवाइज करना पड़ेगा और हर एक कंसेप्ट को समझना पड़ेगा। उसके बाद से आपको जो है अब मूव ऑन करना पड़ेगा ESE prelims के तरफ में। जो भी ESE के प्रीलिम्स सिविल के पेपर हैं उनके, जैसे कि होता है कि हमारी हैबिचुअल आदत क्या होती है कि हम जो पढ़ते हैं, हम जिस प्रकार के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं, उसमें क्या होता है क्या है कि क्वेश्चन दे रहता है यहाँ पे स्टेटमेंट, उसके बाद चार विकल्प दिए रहते हैं, स्टेटमेंट का चार विकल्प दिए रहते हैं, इसमें से कोई एक आपका आंसर सही होता है, हम लोग ऐसे टिक लगा देते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चनों की हमारी प्रैक्टिस होती है। पर क्वेश्चन जो एग्जाम में आता है, स्टेटमेंट दे दिया, उसके बाद दो लाइन और दे दी, वो लाइन में से कौन इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट है या करेक्ट है, इस प्रकार के क्वेश्चन जो आपके आते हैं वो ESE prelims में ही आते हैं। ये जेई लेवल के पेपर नहीं होते हैं, जेई लेवल के एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन नहीं आता है। जेई लेवल में सिंपल क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन दे दिया, इसका आंसर ये होगा, हो गया आंसर। पर आजकल है क्या कि जो आपका ESE prelims का पेपर है, आप उठा के देखोगे कि बोलोगे हाँ भैया आप सही कह रहे हो, ESE prelim जो सिविल का पेपर है, जो भी आपके PYQ हैं, जो कि अभी बाईस हज़ार बाईस तक हुआ है, आप उनको देखोगे। आप किसी दूसरे के सहारे मत रहो कि वो कराएगा तो हम करेंगे, ठीक है, नहीं, किसी दूसरे का, अपने यहाँ से आपको ESE PYQ करना पड़ेगा। और देखो, मैं बुक लेने के लिए नहीं कह रहा हूँ, आपको बस एक थोड़ा अवेयर होने के लिए कह रहा हूँ कि आप टेक्स्ट बुक के ऊपर ही, आपको टेक्स्ट बुक के ऊपर ही आप सर्च करोगे UPSC ESE civil paper 2022, तो UPSC मतलब ESE, ESE electrical मतलब जो इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम जो होता है आपका ESE civil का डालोगे तो आपको एक टेस्ट सेक्शन मिल जाएगा, उसको आप एनरोल कर लेना। वहाँ पे आपको PYQ paper मिल जाएगा और जैसे कि आपका पूरा टेस्ट होता है वैसे मिल जाएगा। और उस PYQ paper के बेस पर आप अपना एनालाइज कर सकते हो। उसमें कम से कम लगभग 300, मतलब बहुत ज़्यादा है उसमें क्वेश्चन है, क्वेश्चन भी उसमें दे रखा है, टेस्ट सीरीज भी उसमें दे रखा है। तो आप देखो, आपको बुक नहीं लेनी पड़ेगी, नहीं तो आपको आपको वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू दो बुक लेनी पड़ेगी। ज़्यादा आपको मैं नहीं करूँगी ऐसी प्रीलिम्स में घुसो, ज़्यादा आपको घुसना नहीं, बस आपके प्रीवियस ईयर पेपर के प्रीवियस ईयर पेपर को देख लो। लगभग उसमें जो है आ, दस से बारह, दस से बारह प्रीवियस ईयर पेपर है और उन प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन को टेक्निकल को पढ़ लो, लगा लो, तो उससे एक अंडरस्टैंडिंग आएगी भाई। क्या आएगी? अंडरस्टैंडिंग आएगी कि हाँ स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन को कैसे टैकल करते हैं, क्योंकि हमारे अंदर जो कैपेसिटी होती है वो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन को करने की नहीं होती है, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन की हमारी प्रैक्टिस नहीं होती है। और वही ऐसा नहीं वो बहुत टफ एग्जाम, वो बहुत टफ क्वेश्चन होता है, टफ क्वेश्चन नहीं होता है, आपका कंसेप्ट भी सही होता है, पर ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस ना होने की वजह से एग्जाम में जब वो हमारे सामने आता है तो उसको हम लोग नहीं कर पाते हैं। इस बात को आपको ध्यान में रखना है और अपनी तैयारी के में ऐसी प्रीलिम्स के क्वेश्चन को प्रैक्टिस को डालना है, तभी आपका अगर इस तरीके से कोई पेपर बनेगा तब आप कारगर साबित हो पाओगे। ठीक है भाई, आपको टेक्निकल में, आपको टेक्निकल में अगर अपना अपने मतलब जो है अपने पेपर्स को अच्छा बनाना है तो आपको स्टेटमेंट वाले टाइप्स के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। उसके लिए आपको किसी के सहारा नहीं लेना, आपको खुद करना है। टेक्स्ट बुक पर जाना है, वहाँ पे आपको UPSC civil services, sorry civil services वो वाला नहीं भैया, ईएससी का, ईएससी जो आपका होता है, ईएससी सिविल डालना है, तो वहाँ पे आपको एक पूरा टेक्स्ट सेक्शन मिल जाएगा। उस टेक्स्ट सेक्शन के अंदर आपका प्रीवियस ईयर पेपर भी होगा और मॉक टेस्ट भी होगा। तो प्रीवियस ईयर पेपर को पहले लगाना, डेली मत लगाना, तो सप्ताह में एक दिन जैसे आप टेस्ट देते हो तो आप जो है किसी दिन उसको मतलब जो है मान लो जो है आप टेस्ट ना दो उसको, आप जो है सबमिट वाले सेक्शन में जा कर के वहाँ सबमिट कर देना। सबमिट कर दोगे तो पूरा पूरा आपका सामने आ जाएगा। फिर एक एक क्वेश्चन को पढ़ना, अपने आप से रीड करना, उसके आंसर देखना। जब जब आपको स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पे जब आपकी पकड़ बन जाएगी, कुछ है नहीं ज़्यादा उसमें दम, बस आपको उस प्रकार के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है। जब आप प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको कैसे भी पेपर आए एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं है। और साथ ही साथ हमारे हमें अपने बेसिक को भी नहीं भूलना है, हमें अपने previous paper S S C J के उस पर भी काम करना है, हमें अपने नोट्स पे भी काम करना है, हमें अपने थ्योरी फार्मूला रिवीजन पे भी काम करना है। देखो फार्मूला रिवीजन बहुत ज़रूरी है। कभी कभी एग्जाम मान लो इस, इस वाले NHPC exam में तो देखने के बाद लगता है कि भाई इसका तो कोई फार्मूला कोई क्वेश्चन नहीं है, नहीं कि नहीं। मॉर्निंग में डेली थर्टी मिनट्स आपको फार्मूला रिवीजन पे काम करना है, ठीक है। एक दिन आप जो है इसमें से कोई सब्जेक्ट ले लो, या मेजर सब्जेक्ट में से कोई आप एक दिन आरसीसी ले लो, फिर दूसरे दिन आप जो है बिल्डिंग मटेरियल में से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को रिवाइज करने के लिए ले लो, फिर अगले दिन जो एस्टिमेटिंग कास्टिंग का ले लो। तो ऐसे जब अल्टरनेट डे पे इनमें से, इसलिए मैंने इनको डिसाइड कर दिया है कि एक दिन आपका मेजर सब्जेक्ट हो जाएगा, एक दिन आपका ये हो जाएगा। तो इससे क्या होगा कि आप हर एक सब्जेक्ट से रूबरू होते रहोगे। पता लगता है कि आप पूरा पढ़ते चले जा रहे हो, उसी सब्जेक्ट को दोबारा दोबारा पढ़ रहे हो, पर आपके जो माइनर सब्जेक्ट हैं आप उनको नहीं पढ़ पा रहे हो, यहाँ पढ़ ही नहीं पा रहे हो। और यहाँ से अगर सिंपल क्वेश्चन भी आ गया तो आप नहीं कर पाओगे। तो हमको हर एक चीज़ को पढ़ना है, किसी चीज़ को छोड़ना नहीं है, हर एक सब्जेक्ट से हमको रूबरू रहना है।
और हमको अपने टेक्निकल पार्ट को मजबूत करने के लिए हमको अपने ई एस सी प्रीलिम्स के ऊपर काम करना पड़ेगा, जहाँ पे स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन बनता है। जैसे working from whole to part है, तो हमारे एग्जाम में क्या होता है कि मतलब हमारे जेई लेवल के एग्जाम में क्या होता है, क्वेश्चन दे दिया, आप स्टेटमेंट दे दिया, तो working from whole to part answer tick कर दे, पर वहाँ पे तो working from whole to part का पूरा स्टेटमेंट दे रखा है। अब स्टेटमेंट, अब स्टेटमेंट के बेस पे, अब स्टेटमेंट के बेस पे पूरा वहाँ पे आंसर देना है कि ए होगा, बी होगा, ए इनमें से कोई नहीं होगा, या कौन सा ऑप्शन होगा। तो भैया ज़्यादा घबराना नहीं है, अपनी तैयारी को फिर से स्टार्ट कर दो और इस एनर्जी के साथ स्टार्ट कर दो कि हमको सिलेक्शन लेना ही लेना है, क्योंकि पीछे वापस लौटने कोई मतलब नहीं रह गया है। तो मैंने बता दिया है कि आपको किस तरीके से काम करना है, अपनी तैयारी को आगे बूस्टअप करना है। तो next D D A J S S C J E की तैयारी में लग लग जाइए और हमसे जो होगा हम अपने क्वेश्चन के सीरीज भी स्टार्ट करेंगे यहाँ ई एस सी के प्रीलिम्स के पी वाई क्यू के, और जो है नॉन टेक के भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहेंगे। तो साथ ही आप सभी से यही विनती थी कि एन एच, मैं देख रहा था कि N H P C J exam के बाद से बहुत से लोग डुल हो गए हैं, मतलब लो हो गए हैं, बोल रहे हैं सर कैसे तैयारी की जाए, मुझे तो लगता है कि मेरी मेहनत ही ख़राब जा रही है, इतना मैं पढ़ रहा हूँ। तो देखो घबराना नहीं है, सबका यही हाल है, कोई कहता है कोई छिपाता है, तो सबका वही हाल है ना। तो अब देखो, अब एन एच पी सी के बाद आपको घबराना नहीं है, अब आपको समझना है कि स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन बन रहे हैं। अब स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे आपको, तो आपके मिलेंगे यू पी एस, उसमें ई एस सी प्रीलिम्स में मिलेंगे, आपको वहाँ से उसकी प्रैक्टिस करनी है। अगर जो भाई एस एस सी जे के पी वाई क्यू पे काम कर चुके हैं वही लोग यहाँ पे आएंगे ई एस सी प्रीलिम्स करने, अदरवाइज वो अपने पहले इसको बेस तैयार करें, क्योंकि आने वाले एग्जाम में S S C J P Y Q के बेस पे क्वेश्चन आते हैं जे लेवल के, ठीक है। तो अब वहाँ पे आपको अगर मान लो आप स्टेटमेंट वाला तैयार कर लिए, आपका भी बेसिक ही नहीं तैयार है, तो कहने का मतलब क्या है कि जिन भाइयों लोगों का ये चीज़ तैयार है वही लोग आगे प्रीलिम्स वाली बुक पर आएँ, ठीक है। आपको बुक नहीं लेना है, आपको वहीं से स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन को आपको मिल जाएंगे टेक्स्ट बुक के ऊपर। तो आप सभी से यही विनती है कि घबराए नहीं, मेहनत से काम करिए और सिलेक्शन एक न एक दिन ज़रूर आप सबका होगा। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कोई इस प्रकार का कोई डाउट हो तो आप फ्रेंड कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye, love you.